बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम बात करने जा रहे हैं ECM में लगने वाली आईसीयू के बारे में। देखा गया है कि ECM के अंदर ट्राइकोर की आईसी मिलती हैं, बॉश कंपनी की आईसी मिलती हैं, एलम की आईसियाँ मिलती हैं। इस तरह की आईसियाँ ज़्यादातर देखने को मिलती हैं। कुछ आईसीयू की डिटेल जो है वो इंटरनेट पर मौजूद है, जैसे ट्राइकोर वगैरह की मिल जाती है और आपकी एलम की मिल जाती है, लेकिन बॉश कंपनी की डिटेल इंटरनेट पर मौजूद नहीं है। अगर कोई बंदा चाहता है कि उसकी डिटेल मिले तो उसे परचेज करना होता है और ये लगभग 200 से लेकर 500 तक आईसी की डिटेल परचेज करनी होती है। लेकिन हमारा इंस्टीट्यूट ECM expert Bareilly की जानिब से जो स्टूडेंट्स हमारे यहाँ एडमिशन लेते हैं उनको बॉश आईसियाँ जो अमूमन हैं ECM के अंदर करीब 25-20 आईसी आईसी हैं जो बार बार यूज़ होती हैं, तो उनकी डिटेल, उनका पीडीएफ फ्री में प्रोवाइड कराते हैं ओनली स्टूडेंट के लिए। जिस बंदे को ECM के अंदर लगी आईसीयू की जानकारी नहीं है वो ECM कर भी नहीं सकता, क्योंकि उसे पता होना चाहिए कि ECM के अंदर कौन सी पिन इनेबल होती है, कौन सी पिन डिसेबल होती है, कौन सी पिन इनपुट होती है, कहाँ से आउटपुट निकलता है, कौन सी एसपीआई की पिन्स होती हैं। तो इनकी बहुत डिटेल होती है, इनका पूरा एक स्ट्रक्चर होता है किस तरीके से सीपीयू के साथ में कोई आईसी कम्युनिकेशन करती है। तो ये पूरा CONCEPT क्लियर आपको करना है। आप हमारे इंस्टीट्यूट में एडमिशन ले सकते हैं। हमारी भरसक कोशिश रहेगी कि हम आईसी के बारे में आपको अच्छे से अच्छी जानकारी प्रोवाइड करें ताकि आपके लिए ECM को REPAIR करना आसान हो सके। ज़्यादातर ECM के अंदर जितनी भी आईसियाँ हैं ये डिपेंड रहती हैं सीपीयू के ऊपर, एमसीयू के ऊपर। एमसीयू ही इनको सिग्नल देता है और फिर ये अपने आउटपुट निकालती हैं। हर आईसी की अपनी सप्लाई की अलग रिक्वायरमेंट्स रहती है, कोई 5 वोल्ट पर काम करती है, कोई 12 वोल्ट पर काम करती है, तो ये अपनी अलग अलग रिक्वायरमेंट रहती है। बेहतर है आप हमारे यहाँ एडमिशन लें और इस सारे CONCEPT को बेहतरीन तरीके से क्लियर करें अपना और अच्छे से काम करें। ये जितनी भी आईसियाँ आप देख रहे हैं इन सब का यूज़ ECM के अंदर किया गया है। ECM के साथ साथ में आपको मॉसफेट भी देखने को मिलते हैं, अलग-अलग मॉसफेट होते हैं, इंजेक्टर सेक्शन में लगे होते हैं, कहीं सप्लाई बनाने के लिए लगे होते हैं। हर ECM की काम करने का तरीका, उसकी टेक्नोलॉजी अलग होती है। ठीक है, जैसे बॉश कंपनी की ECM है तो इसका टेक्निक अलग है, आपका मैग्नेट मेरली का है तो इसका टेक्निक अलग है, ठीक है, डेल्फी के है इसकी टेक्निक अलग है। तो आपको आईसीयू की डिटेल भी समझनी है और ये टेक्निक भी समझनी है कि इसका WORKING ऑफ वे क्या है, बॉश का WORKING ऑफ वे क्या है। ठीक है, तो ये भी आपको समझना ज़रूरी है। आजकल जो सीपीयू आ रहे हैं ज़्यादातर 17 सीरीज़ के चल रहे हैं, EDC 17 सीरीज़, और ये सीपीयू जो है वो ट्राइकोर इन्फेनियन के ज़्यादातर देखने को मिलते हैं।
ये सीपीयू ही है जो एमसीयू जिसे बोलते हैं, यही पूरे ECM के अंदर लगी हुई आईसीयू को कंट्रोल करता है। ज़्यादातर आपको देखने को मिलेंगे one seven six seven, one seven double six, one seven six two, one seven nine seven, one seven seven five, इस तरह के ट्राइकोर एंड फैनियन के सीपीयू आपको ज़्यादातर देखने को मिलेंगे। लाजमी है कि इनका CONCEPT भी आपको मालूम होना चाहिए। अगर ये CONCEPT ही मालूम नहीं है तो आप फॉल्ट को ढूंढ नहीं पाएंगे कि फॉल्ट कहाँ है। यूं ही आईसी को निकालना फिर ऐसे ही लगा देना ये ठीक नहीं है, इससे बोर्ड ख़राब होता है। जब आपका CONCEPT क्लियर होगा तभी ही आप बेहतरीन तरीके से ECM REPAIRING पे अपनी अच्छी पकड़ बना सकते हैं। अगर आप चाहते हैं अपने आप को अपडेट करना तो आप ECM EXPERT पर ऑनलाइन क्लासेस ले सकते हैं और बहुत बहुत रीज़नेबल फ़ी पर हम ये ट्रेनिंग प्रोवाइड कराते हैं। इसमें आपको पिनआउट्स भी प्रोवाइड कराते हैं, ECM की कुछ फाइल भी प्रोवाइड कराते हैं, कुछ आईसी की डिटेल भी प्रोवाइड कराते हैं। ये जो अलग मटेरियल है, जो हमारी फ़ीस है उससे दुगनी कीमत का तो ये है मटेरियल ही हम प्रोवाइड करा देते हैं। शर्त ये है कि स्टूडेंट जो फ्रेशर नहीं होनी चाहिए, वो वर्कशॉप उनकी हो, वर्कशॉप पर काम करते हों। बस आज का टॉपिक यहीं तक, नेक्स्ट मुलाकात जल्दी होगी इंशाल्लाह।